Hey guys, welcome back. तो ये हमारे Python कोर्स का 185 Tutorial है। प्रीवियस video की एक प्लेलिस्ट है जो आपको मिल जाएगी चैनल पर, जाकर विजिट कर लेना। आज इस video में हम पढ़ाएंगे built in errors. Built in errors का मतलब Python के अंदर क्या-क्या एरर्स आपके आते हैं, ठीक है। तो ये आपकी लिस्ट है एरर्स की। ये कुछ एरर्स हैं जो मोस्ट कॉमनली आते हैं: syntax error, indentation error, name error, type error, index error, value error, attribute error and key error. ये एरर्स हैं जो आपके आते हैं जब भी आप कोड करते हैं। मैक्सिमली इनमें बहुत सारे एरर्स तो आपने अब तक देख भी लिए होंगे, बाकी नहीं देखे तो मैं बताऊंगा कौन-कौन से एरर्स कब कब आते हैं, ठीक है। आज इस video में इतना ही बताऊंगा, बट नेक्स्ट video में मैं बताऊंगा कि ये एरर्स को किस तरह रिजॉल्व करेंगे। उसके बाद हम बात करेंगे कि अपने खुद के एरर्स किस तरह रेज करते हैं, तो video में बने रहिए। आज इस video में पहले बता देते हैं ये एरर्स कब कब कैसे कैसे आते हैं। सबसे पहला आपका एरर आता है सिंटैक्स एरर। तो सिंटैक्स एरर नॉर्मली आप समझ रहे हो, सिंटैक्स जो Python का कोड होता है, नॉर्मल लिखने का तरीका होता है, अगर आप उससे इधर उधर जाते हैं ना उन्नीस बीस भी, तो वहां पर सिंटैक्स एरर शो करने लग जाता है, ठीक। जैसे मैं बताऊं, अगर आप कुछ डिफाइन करना चाहते हो फंक, और फंक्शन डिफाइन करने का जो तरीका होता है कॉलन एंटर करके यहाँ पर प्रिंट और ओ सॉरी रिटर्न कर देते हैं, प्रिंट करते कुछ भी कर सकते हैं, रिटर्न और रिटर्न करके यहाँ पर फंक्शन कॉल्ड, इस टाइप से हमने एक फंक्शन बना दिया और यहाँ अपने फंक्शन को कॉल करके प्रिंट कर दिया। यही तो होता है आपका बनाने का तरीका। बट अगर हमें कुछ एरर करना है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर आप फंक्शन के अंदर कुछ भी एरर कर देंगे, हो गया एरर। अगर आप अब यहाँ रन करेंगे तो आपको सिंटैक्स एरर मिल जाएगा। क्या आ रहा है? सिंटैक्स एरर, इनवैलिड सिंटैक्स, ठीक है, आ गया सिंटैक्स एरर। अब इस एरर को सही करने के लिए आपको नॉर्मल सिर्फ यहाँ पर पैरेंथेसिस वापस से लगा देंगे और उसके बाद रन कर देंगे। जैसे ही रन करोगे तो आपका प्रोग्राम सक्सेसफुली रन हो जाएगा। पहला एरर हो गया। दूसरा एरर आया आपका इंडेंटेशन एरर। इंडेंटेशन एरर आता है, आपको मैं बताऊं, यहां पर आप स्पेस देख रहे हो, ये होता है आपका इंडेक्स। अगर मैं आपको बताऊं if condition, अगर डेफ के अंदर आपका कुछ भी लूप वगैरह है, ये रहा वाइल लूप वगैरह होता है, वाइल लूप इस तरह अगर हम यहाँ करते हैं तो देखा इंडेंटेशन बढ़ता चले आ रहा है, इसके लिए ये आ रहा है, इसके लिए ये आ रहा है, तो ये होते हैं आपके इंडेक्स।
अगर हम यहाँ पर आपको एक चीज़ दिखाएं, हम बैक किया, इसे वापस नॉर्मल कर देते हैं। आप देखो अगर हम इसे बैक करें और बैक करने के बाद एंटर डालें तो यहाँ पर ये अपने परफेक्ट इंडेंटेशन पर है इस टाइम। अगर हम इस इंडेंट को बिगाड़ दें, जैसे कि हमारे पास इंडेक्स आपका स्पेस थे एक टैब के बराबर, एक टैब के बराबर स्पेस थे, आप कह सकते हो फोर स्पेसेस थे, ठीक है। हम क्या करेंगे, यहाँ पर दो स्पेसेस दे देंगे या फिर एक ही स्पेस दे देंगे बस, तो उससे क्या होगा, आपका इंडेंटेशन एरर शो हो जाएगा। एक सेकंड देखता हूँ। अगर हम क्या क्या करें, i इक्वल टू ज़ीरो कर दें और उसके बाद में यहाँ हम एक लाइन और रख दें जिससे इंडेंटेशन बिगड़ रहा है, ये रहा, अब सही है। आप यहाँ पर देखिए ऊपर वाली लाइन में इंडेंट ये यहाँ पर है, यहाँ पर, बट अगर नीचे लाइन में जाएंगे तो इंडेंट एक पीछे है हल्का सा। जब आप कोड करते हो तो कभी-कभी आपसे गलती हो जाती है, ठीक है। तो यहाँ इंडेंट बिगड़ रहा है। अब आप अगर रन करने की कोशिश करोगे तो यहाँ पर इंडेंट एरर आ जाएगा, unindent does not match any outer indentation level, मतलब जो इंडेंट आपने दिया है वो किसी भी इंडेंट से मैच नहीं कर रहा है, तो ये आपके आ गया आपका इंडेंटेशन एरर, ठीक है, ये आ गया। अगर हम इसे वापस सही कर दें तो स्पेस देंगे, सही हो गया, हो गया सही, ठीक। तो दूसरा एरर भी आपको समझ आ गया होगा। अब ये तीसरा एरर आता है नेम एरर। नेम एरर से क्या मतलब है मैं बता देता हूं। नेम एरर, अगर कोई भी आपका वेरिएबल है वेर वन, वेर वन, और इस वेर वन के अंदर आपने सिंपल कुछ भी एक स्ट्रिंग लिख रखी है जैसे कि निशांत, अगर आप इसे प्रिंट करने की कोशिश करें वेर वन, इसे प्रिंट करें, पहले तो मैं नी-, नीचे वाली लाइन को अनप्रिंट कर देता हूं, इसे प्रिंट करने की कोशिश करें तो कोई बड़ी वाली बा-, बड़ी बात नहीं है, ये प्रिंट हो जाएगा। बट लेकिन अगर ऐसा कोई वेरिएबल ही नहीं है, ऐसा कोई वेरिएबल ही नहीं है, इसे हम कमेंट कर दें, अब ऐसा कोई वेरिएबल नहीं है, मतलब कि ये वेर वन नाम का कोई वेरिएबल ऊपर एग्जिस्ट नहीं करता, और आप किसी ऐसे वेरिएबल या फंक्शन को रन करने की कोशिश कर रहे हैं जो एग्जिस्ट ही नहीं करता है, तो उस कंडीशन में आपको नेम एरर मिल जाएगा। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो नेम एरर, ये वेर वन नाम का कोई भी वेरिएबल आपका एग्जिस्ट नहीं करता है, रिकॉग्नाइज नहीं करा गया है, ठीक है। आ, यही बात ऐसा नहीं है सिर्फ वेरिएबल के लिए अप्लाई है, फंक्शन भी मैंने बोला। अगर आप क्या करो, फंक्शन इस तरह इस नाम से आप एक फंक्शन को रन कर दो, बल्कि इस नाम का हमारा कोई भी फंक्शन नहीं है, अगर हम इसे रन करते हैं तो यहाँ पर भी आपका नेम एरर मिल जाएगा। मिल गया नेम एरर, ठीक है।
अब आपका नेम एरर भी हो गया। उसके बाद आता है टाइप एरर। ये आपका टाइप एरर आता है जब भी आप किसी इंटीजर टाइप को या दो डिफरेंट, दो डिफरेंट स्ट्रिंग इंटीजर या डेटा टाइप होते हैं, डेटा टाइप दो डिफरेंट टाइप के डेटा के साथ डील करते हैं एक साथ, तो वहां पर वो चीज़ नहीं चल पाती है। जैसे कि मैं आपको दिखाऊं, इसे कमेंट कर देते हैं इन्हें भी, या इसे बैक स्पेस कर देते हैं, ठीक है। अगर आप फिर से वही एग्जांपल, एक वेरिएबल, वेरिएबल है एक, उस वेरिएबल के अंदर अगर हम करें टू प्लस फोर, तो यहाँ पर टू भी इंटीजर टाइप का है, फाइव भी इंटीजर टाइप का है, और प्रिंट करें हम वेर वन को, तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं, आपका सेवन आउटपुट आ जाएगा, आ गया। बट अगर हम यही चीज किसी इंट और स्ट्रिंग के साथ करें, इंट को अगर हम स्ट्रिंग के साथ जोड़ने की कोशिश, कोशिश करें स्ट्रिंग, तो ये चीज यहां पर नहीं हो पाएगी। यहां पर जो एरर आने वाला है वो है आपका type error, type error unsupported operand type plus, मतलब आपका इंट के साथ में आपका स्ट्रिंग ऐड नहीं हो सकता, तो यहां पर आपका टाइप एरर आ जाए। मैं आपको ये इसलिए बता रहा हूं ताकि कभी भी आप प्रोग्रामिंग कर रहे हो तो सबसे बड़ी दिक्कत आती है कि एरर्स जो आ रहे होते हैं वो रिजॉल्व नहीं होते। तो स-, उस चीज के लिए सबसे पहले आपको समझना होगा कि ह-, किस एरर का मतलब क्या है। अगर एरर आया तो आप क्या चीज सर्च करें जिससे कि एरर रिजॉल्व हो जाए, ठीक है। तो आपका कौन सा एरर हो गया, टाइप एरर हो गया। अब बात करते हैं इंडेक्स एरर के बारे में। इंडेक्स एरर से आपको थोड़ा बहुत समझ आ रहा होगा, जिसने थोड़ा बहुत पढ़ा तो उसे तो समझ आ गया क्या है इंडेक्स एरर, बट मैं फिर भी बता देता हूँ। अगर आपकी कोई भी एक लिस्ट है, लिस्ट वन, ये रही लिस्ट वन, ठीक है, उस लिस्ट के अंदर कुछ डेटा है, फॉर एग्जाम्पल वन टू थ्री इस टाइप का डेटा है, ठीक है। इस डेटा को अगर हम प्रिंट करें, कोई इशू नहीं है, अब भी प्रिंट हो जाएगा, हो गया प्रिंट, कोई इशू नहीं है इस बात में, ठीक। अब इंडेक्स का क्या मतलब है, आपको पता है कि वन का इंडेक्स मतलब पहले आइटम का इंडेक्स यहाँ पर जीरो है, दूसरे आइटम का इंडेक्स वन है और तीसरे आइटम का इंडेक्स टू है। उस तरह इंडेक्स की वैल्यू बढ़ती जाती है। तो इससे नेक्स्ट आइटम अगर कोई होता तो उसके इंडेक्स की वैल्यू होती क्या, आपकी होती थ्री, बट इस टाइम थ्री इंडेक्स की कोई वैल्यू है तो नहीं, ठीक। अगर जो इंडेक्स अवेलेबल नहीं है उसकी वैल्यू को प्रिंट कराने की कोशिश करेंगे तो यहां पर आपका इंडेक्स एरर आ जाएगा। क्या एरर आया, index error, list index out of range, मतलब जो इंडेक्स डाला है वो हमारे रेंज में है ही नहीं, मतलब वो इंडेक्स अवेलेबल ही नहीं है, समझे, ठीक। अगर हम यहाँ पर कोई और इंडेक्स डालें जो अवेलेबल है तो वो प्रिंट हो जाएगा।
हो गया। अब नेक्स्ट एरर की बात करते हैं, वैल्यू एरर। ये एरर तब रिजॉल्व होगा जब जो वैल्यू आप प्रोवाइड कर रहे हैं वो वैल्यू वो नहीं होगी जो वो एक्सपेक्ट कर रहा है, तो वहां पर उस कंडीशन में वैल्यू एरर मिल जाएगी। जैसे कि आपको मैं बताऊं, अगर आपका कोई भी इंटीजर है, पैसे पहले इसे रिमूव कर देते हैं। अगर आपकी कोई भी वैल्यू है इंट टाइप की और इसे हम प्रिंट करने की कोशिश कर रहे हैं, कोई इशू नहीं है, प्रिंट हो जाएगा थ्री, हो गया प्रिंट, ठीक। अगर यही थ्री आपका किसी वेरिएबल में ले लें, var one equal to three, ठीक है, बट ये एक स्ट्रिंग टाइप का बना दें इसे हम, बन गया स्ट्रिंग टाइप का। अब इसी थ्री को हम इंट में प्रिंट करना चाहते हैं, कन्वर्ट कर दिया और प्रिंट कर दिया। इंटीजर वैल्यू में कन्वर्ट करने का क्या तरीका होता है, इंट में कन्वर्ट कर देते हैं, नॉर्मल आपका इंट मेथड यूज हो जाता है, हो गया कन्वर्ट। अगर अब रन करेंगे तो अब भी ये रन हो जाएगा। आप कहोगे भाई इसमें क्या है, कुछ नहीं है। मैं भी कह रहा हूँ कुछ नहीं है, बट हम बात कर रहे हैं एरर्स की। अगर यहाँ थ्री की जगह कोई स्ट्रिंग है, स्ट्रिंग, तो उस कंडीशन में हम यहाँ क्या कर रहे हैं, एक स्ट्रिंग को इंट में कन्वर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, जो एक्चुअली में ही एक स्ट्रिंग है, जो ओरिजिनल स्ट्रिंग है। तो स्ट्रिंग आपकी इंट में कन्वर्ट नहीं हो पाएगी। यहां पर आपको मिल जाने वाला है वैल्यू एरर, मतलब जो वैल्यू आप प्रोवाइड कर रहे हो वो एक्सपेक्टेड नहीं है, समझे? ठीक। अब नेक्स्ट एरर की बात करते हैं। नेक्स्ट एरर आ गया आपका एट्रीब्यूट एरर। वैसे तो ये एरर्स अपने आप में बहुत कुछ बोलते हैं, बट लेकिन फिर भी मैं बता देता हूं आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। आपका एक एग्जाम्पल लेते हैं लिस्ट का। लिस्ट है आपकी, उसके अंदर वही नॉर्मल डेटा है वन टू थ्री। अगर आप किसी ऐसे एट्रीब्यूट को यूज करते हो जो अवेलेबल नहीं है तो सिंपल सा आपका एट्रीब्यूट एरर आ जाएगा। जैसे कि यहां पर हम क्या करते हैं, लिस्ट वन डॉट, आपके जो मेथड्स यूज होते हैं वो डॉट से यूज होते हैं। तो लिस्ट वन डॉट अगर हम यहाँ क्या करें, कुछ भी ऐसा ही डाल दें और डालने के बाद में यहाँ क्या करें, प्रिंट कर दें। वैसे तो हम मीनिंगफुल चीज भी डाल सकते थे, जे एच जे एच इस टाइप से ना करके, बट फर्क कुछ नहीं पड़ता क्योंकि ना ये डिफाइंड है python में ना वो डिफाइंड होता। तो यहाँ पर हमें एरर क्या मिला है, एट्रीब्यूट एरर। तो लिस्ट ऑब्जेक्ट के अंदर ऐसा कोई एट्रीब्यूट नहीं है जे एच जे एच के के नाम से, समझ गए। तो इस टाइप की कोई भी एट्रीब्यूट जो अवेलेबल नहीं है, आप अगर आप उसे रन करने की कोशिश करोगे तो वहां पर एट्रीब्यूट एरर मिल जाएगा, ठीक है। अब लास्ट एरर यहां पर आ जाता है आपका की एरर। तो की एरर आपका क्या होता है, की से ही समझ आ गया होगा कि डिक्शनरी की बात करने वाले हैं, तो एक डिक्शनरी बना देते हैं, डिक्ट वन डिक्शनरी के अंदर फॉर एग्जांपल आपका की वैल्यू पेयर अवेलेबल है, तो की वैल्यू पेयर क्या होगा, नेम वन, नेम वन आपका हो गया निशांत, और दूसरी की हो गई नेम टू, और इस नेम टू की वैल्यू हो गई पीयूष। ठीक है, तो यहाँ पर नेम वन एक वेरिएबल है, नेम वो सॉरी नेम वन एक की है, नेम टू दूसरी की है। तो नेम वन की वैल्यू है निशांत, नेम टू की वैल्यू है पीयूष। दोनों कीज की अलग अलग अपनी वैल्यू है। ठीक है, अगर हम क्या करें यहाँ पर प्रिंट करें डिक्ट वन, तो सिंपल पूरी डिक्शनरी प्रिंट हो जाएगी, नो डाउट हो गई प्रिंट। ठीक है, नेक्स्ट अगर हम किसी पर्टिकुलर डिक्शनरी पर्टिकुलर की की मदद से एक्सेस करें, उसका क्या तरीका होता है, सिंपल इन्वर्टेड कॉमास के अंदर उस की का नाम नेम वन, तो यहां पर उसकी वैल्यू लिखी हुई आ जाएगी। तो नेम वन क्या है हमारे पास, नेम वन है हमारे पास, इसे रिमूव कर देते हैं, पहले काट देते हैं। नेम वन है हमारे पास निशांत, प्रिंट हो गया था। ठीक है, उसी तरह अगर हम नेम टू को प्रिंट कराना चाहेंगे तो यहां पर प्रिंट होगा पीयूष। अगर हम यहां क्या करें, नेम टू के बाद में नेम थ्री प्रिंट कराएं या फिर कुछ भी और चीज प्रिंट कराएं जो की अवेलेबल नहीं है, और फिर हम रन करेंगे तो यहां पर आपको की एरर मिल जाने वाला है, की एरर। ठीक है, क्योंकि ये की आपकी अवेलेबल नहीं है। ऐसा नहीं है सिर्फ नेम थ्री, अगर आप कोई नंबर भी डालते हैं यहाँ पर नंबर, और इस नाम की कोई की अवेलेबल नहीं है तब ये की एरर देगा, या फिर आपने सिर्फ नेम कर दिया नेम, तब ये की एरर देगा, मतलब स्पेलिंग मिस्टेक हो गई तब भी की एरर देगा। आपकी की पर्टिकुलर मैच करनी चाहिए। अगर आपको नहीं पता की क्या होती है तो प्लीज़ जाकर एक बार डिक्शनरी वाली वीडियोस देख लीजिए, वहां पर आपको सारी चीज़ें मैंने अच्छे से बताई हुई हैं। ठीक है, तो यही होते हैं आपके एरर्स। वैसे इसमें इतना ज़्यादा कुछ समझने वाला नहीं था, बट थोड़ा सा ध्यान देने वाली चीज़ थी कि ये सारे एरर्स होते हैं और ये एरर्स कब कब किस किस तरह मैक्सिमम टाइम रेज होते हैं। ठीक है, तो आई होप कि आपको ये सारी चीज़ें समझ आ गई होंगी। तो इन सारी चीज़ों से क्या होने वाला है नेक्स्ट वीडियोस के लिए मैंने आपको प्रिपेयर कर दिया है। जब हम इन सारे एरर्स को रिजॉल्व करना सीखेंगे, एरर रिजॉल्विंग सीखेंगे, अपने खुद के एरर्स रेज करना चालू करेंगे। ठीक, तो आई होप कि आपको समझ आ गया होगा।
आई होप गाइज कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ से उसे लाइक कर दो। मेरे चैनल को अभी तक आपने SUBSCRIBE नहीं किया तो उसे प्लीज़ से SUBSCRIBE कर दो और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो। And thanks for watching guys.